यह आदेतन अपराधी हैं, इन में जो विशेश रूप से एक विक्रम और विक्की करके अपराधी है, यह बाले सर एरिया का रहने वाला, इसके उपर पहले से 20 मुकदमे हैं, यह अभी हमें पकड़ना बागती हैं, और उसके अलावर जो हम लोगों ने लोग पकड़े हैं, उनके भी पहले से क्राइम रिकॉर्ड हैं, तो यह जो जैसे सुनार है, उसके उपर अपने उपर खुद 10 मुकदमे हैं पहले के, और जो बाकी के तीनों लोग हैं, उनमें से भी एक के उपर पहले से मुकदमे हैं, उसके साथ यहां के, यह इन लोगों को अंदाजा था कि उनके नाम है, जिन लोगों को हमने पकड़ा है, उनके नाम है, उनके नाम है, 10 एपरल की बात है, जवर्थाना चेत्र में धवा एरिया है, वहां पर एक सुनार के साथ लूट की वारदात हुई थी, जिसमें एक गाड़ी आई, गाड़ी ने अचानल से सुनार को रोका, जो की अपनी बाइक को जा रहे थे, और उनसे जो समान था, वो छीन के लेके अचानल से सुनार के साथ लूट की चाली थी, इतना ये वारदात होने के बाग हम लोगोंने टीम बनाई, टीम के अंदर जो अडिशनल डीसीपी हरफूल जी के उसमें गाइडेंस में, एसीपी बोरानाडा जैप्रिकाश, उसके लावा जो हमारी तीम हम लोगोंने विशे उसमें बनाईगे, और तीनों टीम नोंने काफी प्रयास किया, सारी जितने भी सुचना है वो सब संकलिक की गई, संकलिक सुचना के आधार पर कुछ लोगों के नाम आये, लोगों को दस्क्याब किया गया, दस्क्याब करने के बाद फाइनली ये जो घटना है, ये खुली और बाकि की जो टीन बच्राइबी के प्रयास जारी है, इसके अलावा करीब 400 ग्राम सोना बार 11 क्लो चांडी ये जो अधी बरामत की जा चुके, बाकि का सामान बरामत करने के प्रयास जारी है और प्रकाश, शिवलालो प्रकाश जो हैं वो एक दूसरे के भाई हैं और एक जो है लड़के का नाम है भागाराम जिसका इन लोगों से ऐस सच कोई संपर्ख नी है पर ये उस विक्रम के साथ जेल में रहा था वही पर इसकी उसके साथ विक्रम के साथ दोस्ती हुए और वह जिन को गिरफतार किया है उसका जो नाम है रमेश रमेश तो मीश